IPL 2022 में आखिरकार Hardik Pandya के कप्तानी में गुजरात टाइटंस की टीम अपने पहले सीजन में ही प्लेऑफ में जगह बनाने में कामयाब हो गई। आपको बता दें कि लखनऊ सुपर जायंट्स के खिलाफ लगभग हार चुके मैच में जीत के साथ गुजरात टाइटंस की टीम IPL 2022 में प्लेऑफ के लिए क्वालिफाई कर चुकी है। अभी तक गुजरात टाइटंस ही एकमात्र ऐसी टीम है जिसका प्लेऑफ खेलना तय हो चुका है। हालांकि टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी गुजरात टाइटंस की शुरुआत कुछ खास नहीं रही। गुजरात टाइटंस की तरफ से बतौर सलामी बल्लेबाज रिद्धिमान साहा कुल 11 गेंद खेलने के बावजूद मात्र 5 रन के स्कोर पर आउट हो गए। साहा के आउट होने के बाद गुजरात टाइटंस की तरफ से बल्लेबाजी करने आए मैथ्यू वाडे से कप्तान Hardik Pandya को तेज तर्रार पारी की उम्मीद थी, लेकिन तेज गेंदबाज आवेश खान की गेंद पर मैथ्यू वाडे क्विंटन डिकॉक को कैच थमा बैठे। इसके बाद बल्लेबाजी करने आए कप्तान Hardik Pandya से गुजरात टाइटंस की टीम को कप्तानी पारी की उम्मीद थी, लेकिन कप्तान Hardik Pandya का बल्ला खामोश रहा, जबकि पिछले कुछ मैचों के दौरान कप्तान Hardik Pandya का शानदार प्रदर्शन रहा है। खैर, इस मुकाबले में भले ही कप्तान Hardik Pandya का बल्ला खामोश रहा, इसके बावजूद एक छोर पर बतौर सलामी बल्लेबाज आए शुभमन गिल ने जमकर लखनऊ सुपर जायंट्स के गेंदबाजों की खबर ली। शुभमन गिल की आक्रामक पारी का अंदाजा इस बात से लगाया जा सकता है कि 7 चौके की मदद से 63 रनों की शानदार पारी खेलकर आखिर तक नाबाद रहे। मात्र 144 रनों के छोटे लक्ष्य का पीछा करने उतरी लखनऊ सुपर जायंट्स की टीम को कप्तान लोकेश राहुल और क्विंटन डिकॉक से आक्रामक पारी की उम्मीद, लेकिन लखनऊ सुपर जायंट्स के ये दोनों दिग्गज बल्लेबाज एक के बाद एक आउट हो गए। मात्र 24 रन के स्कोर तक लोकेश राहुल और क्विंटन डिकॉक जैसे दो दिग्गज बल्लेबाजों के आउट होने के बाद लखनऊ सुपर जायंट्स की बल्लेबाजी दबाव में आ गई। मध्य क्रम में आयुष बदोनी, मार्कस स्टोइनिस और कृणाल पांड्या जैसे दिग्गज बल्लेबाजों के सस्ते में आउट होने के बाद लखनऊ सुपर जायंट्स की पूरी टीम मात्र 82 रन पर सिमट गई।